हैलो गाइस आम पाइल वेलकम टू पाइल्स ब्यूटी व्लोग इस वीडियो के टाइटेल और थामनेल से आप लोगो पता चाली गया है कि आज मैं आप लोगो के साथ डियाईवाई शेयर करने वाली हूँ तो चले शुल करें कि इस फास्ट हैक में मैंने यहां पर एक लिपस्टिक लगा लिया है यह वाला ही लगाया है मैं फिर से लगा के आप लोगो को दिखा देती हूं मैंने यही कलर एपला किया है यह एक ब्राउनिश वाइन कलर है अभी इसको थोड़ा सा अच्छा लुक देने के लिए मैं इसके उपर यह वाला जो ओरेंज इस आई शेड़ो है यह वाला अपलाई कर लूँगी आप कोई भी कलर का जो थोड़ा सा ग्लॉसी हो थोड़ा सा शाइन होना चाहिए उस आई शेड़ो में वैसा कोई भी कलर का आई शेड़ो आप यूज़ कर सकते हो एक अच्छे लुक के लिए अब इसके बाद मैं यह लाइट पिंक वाला कलर लूँगी और इस तरीके से लगा दूँगी और लिपस्टिक के उपर लगने से यह लिपस्टिक में अच्छे से चीपक जाता है तो खरब नहीं होगा और बहुत अच्छा एक ग्लॉसी सा फिनिश आपको मिल जाएगा देखिए कितना अच्छा लग रहा है अभे और इस सेकेंड हैं में मैं यहाँ ऐख डार्क मैजेंट कलर की लिपस्टिक से आउटलाइन ड्रॉँ कर रही हूँ इस हैक में मैं दो कलर का लिपस्टिक एपलाई करूँगी मतलब एक ही साथ दोनों, दो कलर कर शेड मैं यूज करूँगे याप पे कुछ इसको आप कह सकते हो कि आंब्रे स्टाइल, इसको आप आंब्रे स्टाइल का कह सकते हो पर वहाँ पर वह लोग लीप लाइनर यूज करते हैं पर यहां पर मैं सिर्फ लिप्स्टिक यूज़ करूंगे क्योंकि अभी लीप लाइनर उतना फैशन में नहीं है तो मेरे पास लीप लाइनर नहीं है तो मैं यहाँ पे दो कलर का लिपस्टिक यूज़ किया एक डार्क कलर आउटलाइनर और एक न्यूट कलर मैंने अंदर फिल किया है मतलब आउटलाइन के अंदर यहाँ पे मैं आउटलाइन को और थोड़ा सा डार्क कर रही हूँ और अभी जो लाइट कलर मैंने न्यूट कलर फिल किया है उसके उपर ये लाइट पिंक कलर का जो आईशेडो है वो मैं लगा दूँगी इस तरीके से मैं उपर और नीचे के लिप पे लगा दिया है और ये कम्प्लीट देखिए कितना अच्छा एक लुक आया है और ये थार्ट हैक में याप पे मैं एक लिप बाम यूज़ करूँगी ये मेबलीन बेबी लिप्स कलर है तो इस लिप बाम को मैं आईशेडो और ब्लाशर की तोर पे यूज़ करूँगी ये उन लोग के लिए बहुत अच्छा होगा जो लोग कॉलेज गर्ड है तो कॉलेज में हम रोज मेक अप करने का टाइम भी नहीं होता रोज मेक अप करना पॉसिबल भी नहीं है मैं तो नहीं करती रोज मेक अप क्योंकि स्कीन के लिए बिल्कुल अच्छा नहीं होता पर कभी-कभी होता है ना कि कॉलेज में गए है विदाउट मेकप पर फिर कहें जाने का प्लैन बन गया सादेंगली और उस वक्त हमारे पास कोई मेकप किट है नहीं पर एक लीब बाम हमेशा होता ही है सबके पास ही या फिर लीब स्टिक तो उसको ही as a eyeshadow और as a blusher हम यूज़ कर आप कोई भी light color का lipstick भी यूज़ कर सकते हो इसको थोड़ा सा लगा के आच्छे से blend करना है बस यह लीब बाम मुझे बहुत पसंद है थोड़ा सा light red color में आता है यह और बहुत creamy है तो मेरी लीब को भी बहुत soft रखता है और एक अच्छा सा इस तरीके से eyeshadow या ब्लाशर की त सब्सक्राइब करते हैं जरुरत पढ़ने पर आपको यह DIY टीप्स सारे अच्छे लगे है और अगर आपको यह सारे टीप्स अच्छे लगे है और यूसफूल लगा है आपके डेली लाइफ में यूज़ करने के लिए तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और इ इस चैनल में बहुत सारे नए नए और अच्छे अच्छे टीप्स और वीडियो आते रहते हैं तो प्लीज इस चैनल के साथ जूरी रहिए आप लोगों को बहुत कुछ नया सीखने को जाने को मिलेगा थैंक्यू सो मुँच